नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों बता दें कि आपको 24 घंटा में तीन लाख कोरोना पॉजिटिव नए केस मामले सामने आए हैं। वही दोस्तों देश में बात किया जाए तो कुल दोस्तों कोरोना संक्रमित दोस्तों 24 लाख करीबन पार हो गया है। तो दोस्तों आप लोग सतर्क रहे, अपने घरों में रहे, जब भी अपने घर से बाहर निकले तो दोस्तों मास्क लगाकर निकले। देखिए दोस्तों कल आईसीयू में आग लगने से तेरह लोगों की मौत हो गई है। आपको बता दें का दोस्तों यहाँ पे आईसीयू में आग लगने से तेरह लोगों की मौत हो गई है। मरने वाले सभी तेरह लोग कोरोना के मरीज ही थे। दोस्तों मरने का वजह क्या है? दोस्तों मरने का वजह यह है कि दोस्तों ना हॉस्पिटल में आपको ऑक्सीजन मिल रहा है, ना ही बेड मिल रहा है। दोस्तों आपसे बता दें कि कोरोना का नए मामले इतना सामने आ रहा है, इतना देखने को मिल रहा है, उसी की वजह से दोस्तों ना बेड मिल रहा है ना ऑक्सीजन मिल। पिछले 24 घंटे में तीन लाख चौदह हज़ार आठ सौ पैंतीस नए मामले सामने आए। वही पिछले 24 घंटे में देश में इक्कीस सौ चार लोगों की मौतें हुई। और दोस्तों आपको बता दें का यहाँ पे ठीक हुए हैं दोस्तों एक लाख अठहत्तर हज़ार आठ सौ इकतालीस लोग उसमें ठीक हुए हैं। और दोस्तों आपको कुल केस दोस्तों यहाँ पे देखने को मिल रहा है एक करोड़ उनसठ लाख तीस हज़ार नौ सौ पैंसठ लोग को केस मिला है। और इसमें से ठीक हुए हैं दोस्तों एक करोड़ चौंतीस लाख चौवन हज़ार आठ सौ अस्सी लोग ठीक हुए हैं। और दोस्तों आपसे बता दें का चौबीस घंटा में दोस्तों आपको मौतें हुई है, आपको जानकर होश उड़ जाएंगे। दोस्तों देखिए कुल मौतें हुई हैं एक लाख चौरासी हज़ार छः सौ संतावन। तो दोस्तों आप भी सतर्क रहें, अपने घरों में सेफ रहें, क्योंकि दोस्तों ना हॉस्पिटल में दोस्तों ऑक्सीजन मिल रहा है ना ही बेड मिल रहा है। इतना ना दोस्तों मरीजें वहाँ पे शामिल हो रहा है, इतना ना 24 घंटे में इतना कोरोना पॉजिटिव निकल रहा है कि वहाँ पे आपको सीट नहीं मिल रहा है ना ऑक्सीजन मिल रहा है। यही देखते हुए दोस्तों नरेंद्र मोदी ने जितने भी ऑक्सीजन के कंपनी मालिक है उनको बुलाकर और मुख्यमंत्री को बुलाकर एक बैठक बैठाए हैं और उसमें बताया है कि दोस्तों कि जिस जिस राज्य में दोस्तों सर्वाधिक केसें मिल रही है, कोरोना का सर्वाधिक केसें मिल रही है, उस राज्य में ऑक्सीजन जल्द से जल्द पहुंचाया जाए और जितने मरीज मरीज हैं उनको ठीक किया जाए, ताकि एक दिन में दोस्तों तीन लाख मौतें हो रही हैं। ये बहुत बड़ा दर्दनाक घटना है दोस्तों भारत में हमारे। तो दोस्तों आप लोग से हाथ जोड़कर मेरा विनती है कि आप लोग अपने घर में ही रहें, अपने घर से बाहर जब भी निकले दोस्तों तो मास्क पहन कर ही निकलें, क्योंकि इतना दर्दनाक घटना दोस्तों देखने को आपको मिल रहा है। तो दोस्तों आप सतर्क रहें, सावधान रहें, घबराएं नहीं दोस्तों। और अब मास्क पहन के जब भी निकले और हाथ धोकर दोस्तों खाना खाएं। दोस्तों आपसे बता दें का कि जिनको जिनको कोरोना पॉजिटिव हुआ है उनसे दोस्तों आप पूछिए कि कितना कठिनाइयाँ सहना पड़ रहा है। इसलिए दोस्तों आप लोग से बार बार मेरा निवेदन है कि आप लोग अपने घर में सेफ रहें और जब भी घर से बाहर निकले दोस्तों तो अपना मास्क लगा लें। और जब भी दोस्तों खाना खाने बैठें या कुछ भी दोस्तों खाएं उसको तो अपना हाथ को वॉश कर लें, हाथ को अच्छी तरह से धो लें, तो ही दोस्तों खाना खाइए। तो दोस्तों आपसे बता दें का सबसे ज़्यादा कोरोना पॉजिटिव का नए केस मामले दोस्तों आ रहे हैं मुंबई में। देखिए दोस्तों मुंबई में नए केस दोस्तों मामले आए सड़सठ हज़ार तेरह दोस्तों आए हैं मामले और मौत हुए हैं चौबीस घंटा में दोस्तों पाँच सौ अड़सठ मौतें हुए हैं और ठीक हुए हैं दोस्तों बासठ हज़ार दो सौ अंठानवे लोग ठीक हुए हैं। तो दोस्तों मुंबई में सबसे ज़्यादा कोरोना का खतरनाक कहर चल रहा है। दोस्तों अपने घर में आप सेफ रहें अब बात करते हैं दोस्तों दिल्ली की। दिल्ली में भी दोस्तों कोरोना का नए मामले बहुत सामने आ रहा है। देखिए दोस्तों 24 घंटे में नए केस छब्बीस हज़ार एक सौ उनहत्तर दोस्तों नए केस देखने को आपको मिल रहे हैं। और दोस्तों आपको बता दें मौत हुआ है तीन सौ छः लोग मौत हुआ है चौबीस घंटे में। और पॉजिटिव रेट आया दोस्तों छत्तीस पॉइंट चौबीस परसेंट पॉजिटिव केस आया है। तो दोस्तों आपसे विनती है, मेरा हाथ जोड़कर बार बार निवेदन है दोस्तों कि आप अपने घर में सेफ रहें और घर से जब भी बाहर निकले तो मास्क पहन कर निकले। तो दोस्तों मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा और मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबा दीजिएगा। धन्यवाद।